लेडिस न्यूज के लिए सब्स्राइब करें और न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें धान संग्रहन केंद्र में अनीमियत अता अभनपूर के समीब जौनदा धान संग्रहन केंद्र में भारी अनीमियत अता देखने को मिला आपको बता देगी धान संग्रहन केंद्र में धान उठाव के लिए आने वाली ट्रकों को सड़क के दोनों और खड़ी होने से आने जाने वालों को खासा परिशानियों का सामना करना पड़ता है वही लोगों ने बताया कि ट्रकों का सड़क के दोनों और खड़ी रहने से दुरखटना होने की संभावना अक्सर बनी रहती है वही ट्रक ड्राइवरों ने बताया कि लगबग 2.500 ट्रक खड़ी है और दो दिनों से गाड़ी अंदर न लेने की वज़ा से बाहर में खड़ी धान उठाव वाली गाड़ीों की संख्या बढ़ी है सड़क में जान की स्तिती बना रहता है और अक्सर यह नजारा यहां रहता ही है और दो दिनों से खड़े होने के चलते ड्राइवरों ने बताया कि पीने का पानी की विवस्था नहीं है साथ ही एक ही हैंट पम है जिसमें पानी पीने योगे नहीं है पर मजबूरी के चलते गंदा पानी पीने को विवश हो रखे है करें खड़े खड़े के लोड में अपर सब्सक्राइब कर दो सो गाड़ी होगा अंदर नहीं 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 हम लोग पास एक दूसर से हेल बले के काम संतोस्कार बन जा रहे हैं उनाrome कर दीन से तो गाड़ी अंदर नहीं ले रहा है कंगो 2500 गाड़ी खड़ा है आती हादवी नहीं ताफीक रहे दूसर फूसर ऑग गाड़ी त्राफिक जाम हो रहा है स् और अठीन होने कौने पे सही यह आशंक्य भी है कलीम खान सब्सक्तERS सब्सक्राइल पर के लिए तरह डना पर закон इंवितता निव इते ही ट्रक आदे आप बयास्थित कर नहीं करते हैं यहां जाम हो रोट को जाम करके कोई ट्रक खड़ा नहीं है जी मेरा नाम पर अशी राम नायक और यहां पर कोई सब्सक्राइब नहीं है मुएसाय परमंदुग मुएसाइब नहीं है